The Flying Letter, उड़ता हुआ पत्र, technology story. यह कहानी रमन की टेक टेल सीरीज पर आधारित है, जो एक अभिनव स्टोरीबुक अवधारणा है जिसका उद्देश्य दिलचस्प कहानियों के माध्यम से सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आईसीटी या कंप्यूटर के उच्च तकनीक क्षेत्र में बच्चों को शिक्षित करना है। कहानी इस प्रकार है। The Flying Letter, उड़ता हुआ पत्र, प्रौद्योगिकी कहानी। एक दूर गांव में भोलू नाम का एक किसान रहता था। उसका इकलौता लड़का रामू गांव के उन कुछ बच्चों में से था जिन्होंने अपने स्कूल की शिक्षा खत्म कर ली थी। क्योंकि गांव में उच्च शिक्षा के लिए कोई उचित सुविधा नहीं थी, भोलू के पास इसके अलावा कोई और विकल्प नहीं था कि वह रामू को शिक्षा के लिए शहर भेजे जो मीलों दूर था। लेकिन भोलू इसके लिए तैयार नहीं था क्योंकि वह अपने पुत्र से बहुत प्यार करता था। वह कभी नहीं चाहता था कि रामू उससे दूर रहे। क्योंकि भोलू निर्णय नहीं कर पा रहा था, उसने अपने एक करीबी मित्र दीनू की मदद लेनी चाहिए जो एक बुद्धिमान व्यक्ति था। यह बहुत जरूरी है कि तुम रामू को उच्च शिक्षा के लिए शहर भेजो, क्योंकि अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद वह हमारे गांव की प्रगति के लिए बहुत योगदान कर पाएगा, दीनू ने सुझाव दिया। भोलू मान गया। लेकिन जब मेरा पुत्र दूर होगा तो मैं उससे निरंतर संपर्क रखना चाहता हूँ, उसने कहा। तुम उसे पत्र भेज सकते हो और रामू जवाब दे देगा, दीनू ने कहा। लेकिन हमारे गांव की डाक प्रणाली बहुत धीमी है। हमारे पत्र शहर पहुंचने में हफ्तों लग जाते हैं, भोलू चिंतित था। तुम्हें उस पुरानी प्रणाली पर निर्भर नहीं रहना। अब तुम्हारे पत्र एक ही दिन के कुछ घंटों में शहर पहुंच भी सकते हैं और वहां से आ भी सकते हैं, दीनू ने उसे बताया। क्या पत्र उड़कर जाएगा? भोलू ने मासूमियत से पूछा। हाँ, तुम यह कह सकते हो। वास्तव में यह एक सस्ती उपग्रह द्वारा संचार प्रणाली है।
तुम्हें बस अपना पत्र दफ्तर में बैठे हुए व्यक्ति को देना है। वह तुम्हारा संदेश तुरंत भेज देगा, दीनू ने समझाने की कोशिश की। भोलू इस सिद्धांत को तो नहीं समझ सका, लेकिन वह आश्वस्त था और उसने इस प्रणाली को उड़ता हुआ पत्र कहना ही ठीक समझा। इस तरह से उसने रामू को आगे की शिक्षा के लिए शहर भेजा और उसके साथ उड़ता हुआ पत्र सेवा के द्वारा निरंतर संपर्क बनाए रखा। कहानी में technology, उपग्रह द्वारा संचार। हमारी पृथ्वी ग्रह में अलग अलग जगह पर संदेश भेजने के लिए कृत्रिम उपग्रहों का प्रयोग किया जाता है। यह technology विशेष रूप से दूर और अलग क्षेत्रों के लिए उपयोगी है। इस कहानी की पटकथा और निर्माण राकेश रमन ने किया है, जो एक राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता पत्रकार और मानवतावादी संगठन RMN Foundation के संस्थापक है। आजकल वह कई समाचार साइटों पर अपनी वैश्विक समाचार सेवाएं चला रहे हैं, जो राजनीति, व्यवसाय, प्रौद्योगिकी, मनोरंजन और शिक्षा जैसे विषयों को कवर करते हैं। इससे पहले वह द फाइनेंशियल एक्सप्रेस के लिए नियमित रूप से एक विशेष संपादन पृष्ठ कॉलम लिख रहे थे, जो द इंडियन एक्सप्रेस समूह का एक दैनिक व्यावसायिक समाचार पत्र है। वह संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन यूनिडो के माध्यम से डिजिटल मीडिया विशेषज्ञ के रूप में संयुक्त राष्ट्र यूएन के साथ भी जुड़े थे ताकि व्यवसायों को ब्रांड मार्केटिंग और व्यवसाय विकास के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग करने में मदद मिल सके। आप इस वीडियो के तहत दिए गए संबंधित लिंक देख सकते हैं और अधिक जानकारीपूर्ण वीडियो देखने के लिए RMN YouTube channel की सदस्यता ले सकते हैं। धन्यवाद।